नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि कितने एम्पियर के transformer पर कितना MFD का हम capacitor लगा सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर देखिए जब आप कोई circuit देखते हैं तो वहाँ पर आप circuit में देखते हैं कि यहाँ पर देखिए 220 MFD लगा हुआ है, यहाँ पर 100 MFD लगा हुआ है, यहाँ पर 1000 MFD लगा हुआ है और यहाँ पर जो है यहाँ पर देखिए four five point six M F D लगा हुआ है। तो यहाँ पर ये कैलकुलेशन कैसे हो जाता है कि हम कितने एम्पियर के transformer पर कौन सा हम capacitor लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आप इस वीडियो में पूरे बने रहे, मैं बिल्कुल आसान तरीके से आपको समझाऊंगा कि आप कितने एम्पियर के transformer पर कौन सा जो capacitor लगा सकते हैं और एकदम बढ़िया वर्क करेगा। उससे जो है आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे, बहुत अच्छी तरीके से कैलकुलेशन कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आप, अगर आपके पास वन एम्पियर का transformer है, अगर आपके पास वन एम्पियर का transformer है तो यहाँ पर जो है आपको जो capacitor लेना है वो लेना है एक हजार uf. यहाँ पर आपका एक हजार uf का capacitor आएगा, यानी कि वन एम्पियर पे एक हजार। अब यहाँ पर मैं आपको सारे कैलकुलेशन बहुत अच्छी तरीके से बताऊंगा जिसे कि आपको अच्छी तरीके से पता लगे और कितने MFD का आप capacitor को यूज कर सकते हैं। क्योंकि जब ज़्यादा एम्पियर हो जाते हैं transformer के तो वहाँ पर हमारे भाई कंफ्यूज हो जाते हैं और उनको ये नहीं पता लग पाता कि यहाँ पर कितने MFD का capacitor लगेगा। अब देखिए यहाँ पर फिर अगर आपके पास दो एम्पियर का transformer है तो यहाँ पर दो एम्पियर में आपको सबसे ज़्यादा जो capacitor देखने के लिए मिलते हैं वो मिलते हैं, या तो आपको अट्ठारह सौ मिलता है या आपको मिलता है बाईस सौ। तो आपको दो MFD मिलती है, या अट्ठारह सौ MFD मिलती है या बाईस सौ मिलती है। तो यहाँ पर ये हो गई हमारी MFD और ये हो गए हमारे एम्पियर, ये हमारा एम्पियर हो गया। तो यहाँ पर इस तरीके से कैलकुलेशन होती है। अब यहाँ पर अगर आपके पास तीन एम्पियर का transformer है तो यहाँ पर आपको देखने के लिए capacitor मिलता है दोस्तों तीन एम्पियर में, या तो आपको मिलेगा तैंतीस सौ और या मिलेगा आपको सैंतालीस सौ। तो तीन एम्पियर के transformer पे आप ये दो capacitor यूज कर सकते हैं। वोल्टेज आप अपने transformer के हिसाब से रखें, यानी कि अगर transformer की वोल्टेज अगर बारह है तो वहां पर आप जो capacitor लगाएंगे वो लगाएंगे पच्चीस वोल्ट का, यानी कि जो वोल्टेज है आपको डबल रखनी है। अगर डबल वोल्टेज रखेंगे तो आपके circuit में कभी भी प्रॉब्लम capacitor फटने की नहीं आएगी। अब यहाँ पर जो transformer है फिर आ जाता है पाँच एम्पियर का। पाँच एम्पियर पे ट्रांसफर जो आपका capacitor यूज होता है वो होता है सैंतालीस, और अगर आपको सैंतालीस नहीं मिलता है तो आप फिर वहां पर छप्पन भी यूज कर सकते हो, ये छप्पन सौ भी यूज कर सकते हो। फिर यहाँ पर आपका आ जाता है छः एम्पियर, छः एम्पियर और सात एम्पियर, यहाँ पर आपके दो transformer आ जाते हैं। इनके अंदर आप जो है कौन सा यूज कर सकते हो, यहाँ पर आपको मार्केट में जो सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलता है या तो मिलता है छप्पन सौ ये आप लगा सकते हो। अगर ये नहीं मिलता है तो यहाँ पर आपको अड़सठ सौ भी मिल जाता है। छप्पन सौ और अड़सठ सौ दोनों देखने के लिए मिलते हैं। फिर आ जाते हैं हम यहाँ पर आठ और दस। आठ और दस एम्पियर में जो हमें देखने के लिए यहाँ पर जो diode capacitor मिलेगा, तो यहाँ पर अब यहाँ पर क्या है, या तो आप यहाँ पर दस हज़ार uf का capacitor लगा सकते हो, या तो आप दस हज़ार लगा सकते हो। और अगर आपको मार्केट में कहीं दस हज़ार नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, ये जो छप्पन सौ है यहाँ पर इसके दो capacitor आप जो है पैरेलल में लगा सकते हो, यानी कि ये प्लस कर सकते हो। जो छप्पन सौ है प्लस कर सकते हो। प्लस होने के बाद देखिए पैरेलल अगर कभी capacitor को हम करते हैं तो वहां पर MFD हमारी डबल हो जाती है, यानी कि अगर ये छप्पन सौ uf है तो कम से कम वो दस हज़ार तक पहुंच जाएगा हमें पैरेलल में करने से। और अगर हम कि, किसी capacitor को सीरीज में करते हैं, सीरीज में करने से MFD वही रहती है और जो उसकी वोल्टेज है वो डबल हो जाती है। तो इसी तरीके से आप जो है यहाँ पर अगर एम्पियर हो, एम्पियर आपका दस है और आपको कोई दस हज़ार MFD का capacitor नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर दो capacitor उसको जोड़ के लगा सकते हो। तो इसी तरीके से आप जो है capacitor का जो है कैलकुलेशन कर सकते हो। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और दोस्तों मेरे पास सबसे ज़्यादा यहाँ पर ये कमेंट आते हैं कि सर हमारे पास अगर कोई S M P S supply है, अगर कोई S M P S supply है तो वहाँ पर जो है अगर हम अपना S M P S supply से कोई circuit चला रहे हैं amplifier, तो वहाँ पर क्या हमें capacitor लगाने की ज़रूरत पड़ेगी? तो देखिए capacitor अगर लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, देखिए सप्लाई का जो काम है वो सप्लाई का जो capacitor है वो उसी के अंदर लगा हुआ है, लेकिन जब आप एक वायर का यूज करते हो तो वायर से जो सप्लाई है वो थोड़ी सी यहाँ पर से ड्रॉप हो जाती है और वहाँ पर capacitor का वो काम नहीं रहता जो capacitor का काम होना चाहिए, क्योंकि capacitor जो है हमारा वो एस एम पी एस पे लगाया गया है और हम जब वायर लगा के हम उस पर amplifier पे देंगे तो वहाँ पर capacitor का ये वाला capacitor जो है amplifier पे वो काम नहीं करेगा जो उसे करना चाहिए। तो एस एम पी एस पे अगर आप कभी भी कोई amplifier चला रहे हो तो वहाँ पर जो है आप हज़ार uf का capacitor जरूर लगाएं, हज़ार uf का capacitor जरूर लगाएं। और वोल्टेज मैंने आपको बता दिया है कि जितने वोल्टेज का आपका एस एम पी एस है या amplifier है उससे डबल वोल्टेज का वहाँ capacitor लगा दें, क्योंकि देखिए इससे क्या होगा, अगर आप कोई एस एम पी एस से अपना amplifier चला रहे हैं तो उससे ये होगा कि उसके अंदर कोई हमिंग प्रॉब्लम या कोई नॉइस प्रॉब्लम नहीं होती और amplifier जो है उसको जो है वोल्टेज बराबर मिलती है और बढ़िया वर्क करता है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो इसे लाइक करना।